स्वागते जम्मजन के उड़ान आइस एड्मेनेस्ट्रेटिव एकेडमी के यूट्यूब चैनल में हमारे द्वारा जो MCQ सीरिस चलाई जा रही है जिसमें हम पीएसी तथा व्यापम के द्वारा आयोजीत की जाने वाली सभी परिक्षाओं के संपूर्ण सीलेपस के अधार पर MCQ सीरिस लेके आये हैं उसी कड़ी में अगला वीडियो में लेके आ रहा हूँ चतिस गड़ समान यद्ध्यन और चतिस गड़ समान यद्ध्यन में जो टॉपिक है चप्टर है वो है चतिस गड़ की कला संस्कृति और परियाटन से संबंधित वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपके लिएक महत्पूर्ण सूचना है URAN IS Administrative Academy एक special बैसल आ रही है जो की PSC Prelims 2023 को targeted है मतलब हम इसमें आपको PSC Prelims 2023 की तयारी करवाएंगे जो major subject है उसके हम तयारी करवा रहे हैं इसके माध्यम से जैसे आप जानते होंगे कि जो PSC का exam होता है उसमें दो paper होता है एक को बोलते है CSAT Civil Services Aptitude Test और दूसरा है GS और GS में आप जानते होंगे कि 50% जो है वो 36 गड़ के प्रश्ण होते हैं और CSAT की अगर बात क्या जाए तो CSAT में लगभग अब तक जो ट्रेंड रहा है 65-70% जो है reasoning और mathematics के question रहते हैं तो इसी सब बात को ध्यान में रखते हुए हम एक special bachelor है जिसमें maths की तैयारी आपको रवी सर के माध्यम से मिलेगी जिसमें रवी सर आपको पढ़ाएंगे पूरे CSAT पेपर का लगभग 65-70 question के लिए तैयारी करवाएंगे आपको और गनीत और reasoning लेके आएंगे सर बाकी हम GS paper को ध्यान में रखते हुए GS paper में भी होता है सव question तो 50 तो 36 गड़ है इसके अलावा लगभग 8-10-8-10 के आसपास history के question मिल जाते है समविधान के question मिल जाते है current affairs के question मिल जाते है अगर मूटा मूटा आप इसको समझ ले तो 25 अंक में तीनों को बोल रहा हूं तो मतलब 75 अंक के लिए लगभग आपका GS paper भी तैयार हो जाएगा तो इसमें 36 गड़ समान अध्यन एक class चलेगी एक होगा समविधान इसमें हम पढ़ाएंगे भारती इतिहास हम पढ़ाएंगे और इसमें समसामी के होगी समसामी के आपको सुधिव सर पढ़ाएंगे प् सुपेपर ही होता है मिड़ फरवरी में तो जो प्रतिभागी चाहते हैं PSC prelims 2030 की तैयारी करना तो हमसे जूड सकते हैं यह जो बैच है वो 3 नवंबर से आराम हो रही है और यह हमारे head office branch में होगी head office में है सुबह साढ़े साथ से साढ़े दस के बिच यह कच्छाएं लगे अगर अधिक जानकारी चाहिए इस बैस से संबंधित तो आप हम से इन दिये गए नंबर उपर संपर्क कर सकते हैं तो मैं बोला था कि हम 36 गड़ समानी अध्यन डिसकस करने वाले हैं और 36 समानी अध्यन में डिसकस करने वाले हैं वो 36 गड़ की संस्कृती परियाटन से अगर आप जानते होंगे छेड़ छेरा पर्व तो छेड़ छेरा पर्व हमारे यहां धान के फसल की कटाई के उपरांत मनाया जाता है कब मनाते हैं तो पैस पॉस माहा के सुकल पक्ष के पूरी माकिनिंग इस समय घरो घर जो बच्चे हैं वो मांगने जाते हैं क्या अनाज इसके अलावा बस्तर छेत्र में इसी समय जो बच्चे हैं वो जीरी लिटी नित्ते करते हैं जीर लिटी बोलते हूं उसी को जब छेड़ छेरा वेड़ छेरा मांगते हैं तब तो छेड़ छेरा गीत गाया जाता है इस आउसर पर छेड़ छेरा पर्व मनाया जाता है कब पॉस माह के पूरिमाम, तो option C इसका सही जवाब है, किसके नाम पर इस राज्य का अहिंसा एवं गौरक्षा सम्मान, अहिंसा और गौरक्षा सम्मान इस्थापित किया गया है, तो जब राज्य अलंकरन की बात होती है, तो राज्य अलंकरन में हम पढ़ते हैं, बहुत सारे स सम्मान है, जो विभिन्न विभूतियों के, जब हम राज्य अलंकरन पढ़ते हैं, तो राज्य अलंकरन सम्मान में पढ़ते हैं, कि विभिन्न विभूतियों के उपलब्धी को ध्यान में रखते हैं, राज्य सरकार ने राज्य अलंकरन सम्मान, इस्थापित किया और उनक कई सम्मान है उसमें से पूछा जा रहा है कि अहिंसा गौर अक्षा के छेत्र में कौन सा सम्मान दिया जाता है तो इसका उत्तर है वो है यती यतनलाल इनके नाम से अहिंसा एवं गौर अक्षा के छेत्र में राज अलंकरन सम्मान दिया जाता है अगला प्रसना है बागे मता विराजमान है औरगी का लोकेशन है जीला सूरजपूर है लोकेशन का नाम है कुदरगड जहां मता बागेश्वरी विराजमान है बागेश्वरी मता का मंदिर लगभग या मंदिर जो है वो 2017 सताथी में निर्मित माना जाता है यही होता है कुदरगण में महत्सो कुदरगण महत्सो बुलते हैं और कुदरगण आप जानते होंगे तो हमारे यह नवरात्री दो बार होता है एक चैत्र नवरात्र है मतलब चैत्र महा के सूक लपक्ष के प्रत्मा से नौमी तक चलता है और एक जो है वो चैत्र नवरात्र में हर साल कुदरगड महत्शाव का आयोजन होता है, सूरजपुरजीला में यहां इस्तित है, माता बागेश्वरी का मंदिर है, मूर्ती स्थापित है, तो उत्तर है इसका उप्शन C. अगला प्रशन है, पत्रकारिता छेत्र के लिए इस राज्य द्वारा निम्नलिखित में से किस सम्मान की स्थापना की गई है, जैसे थोड़े देर पहले मैंने बोला कि राज्य लंकरन सम्मान होता है, पत्रकारिता के छेत्र में हमारे यहां दो सम्मान होता है, मतलब दो अल गलग पत्रकारिता है जिसमें से एक तो है हिंदी इलेक्ट्रानिक मीडिया और मिडिया के लिए और दूसरा जो है वो है अंग्रे जी हिंदी सम्मान दिया जाता है वो है मदुकार खेर जी तो उत्तरओ का चंदू पुलाल चंद्राकार, option A, इसका सही जवाब है, अगला प्रस्न है, बस्तर छेतर की बूली नहीं है, बस्तर छेतर, अगर आप पढ़े होंगे tribal culture, तो tribal culture में पढ़े होंगे आप, जो हमारा बस्तर छेतर है, मुख्य यहां की बात के जाये, तो मुख्य जंजाती इस छेतर में निवास करती है, वो है गोंड, ऐसे तो गोंड हमारे संपूरे 36 गड़ के जीलों में निवास करती है, लेकिन इस बस्तर छेतर की जो प्रमुख आदिवासी समुदाय है, वो गोंड, ये कांकेर है, ये गाव है नरायनपूर बीजापूर बस्तर दंतेवाड़ा और सबसे नीचे सुकमा इस छेत्र में निवास करने वाली जो प्रमुक जन जाती है वो है गोंड और गोंड के कई उप जन जाती है इस छेत्र में निवास करती है जैसे बोला जाए तो बीजापूर और सुकमा जील गोंड का ही समुदाय है, एक जन जाती है, जो आप पहले ही जानते हैं, छतिस गड़ की विशेश पिछड़ी जन जाती है, मारिया दो है, हमारे छतिस गड़ में निवास करने वाले समुदाये में मारिया दो है, एक है मारिया की बात कर रहा हूँ, दो मारिया है हमारे हाँ, एक जो अबूजमार छेत्र में निवास करते हैं, नरायनपूर का जो अबूजमार का टिपिकल एरिया है, पहाडी छेत्र है, वहाँ निवास करते हैं उसको बोलते हैं अबूजमारिया, इसके अलावा बस्तर दंते वाडा के पठारी छेत्र में निवास करते हैं उनको बोलत जी है particularly vulnerable tribal group विसेज पिछड़ी जंज आती है इसी में प्रचलित है ककसाड ककसाड पर्वा मनाते हैं लोग चैत्रमा में माटी तिहार के बाद और ककसाड रित्ते करते हैं कहीं मिलेगा यह ककसाड वही है कोई अंतर नहीं है कहीं मिलेगा खकसाड वही है कोई अंतर नहीं है इसी अबूज माडिय समुदायम क्योंकि गोंड का हिस्सा है मैं बोल रहा हूं पहले से बोल रहा हूं माडिय मतलग गोंड ही है पहले से बोल रहा हूं मैं तो गोंड का हिस्सा है इस गोटूल में जो लड़का सदस्य होता है वो कहलाता है लैयोर और जो लड़की सदस्य ह गोटूल में इन लोग जिस देवता की पूजा करते हैं वो है तालूर मुंते देव की पूजा करते हैं अबूज मारिया अपने गोटूल में इसी अबूज मारिया समुदाय में कि स्थनांतरित क्रिसी रही है जिसको बोलते हैं पेद्दा या दिप्पा के नाम से जाना जात पेद्धा मतलब पाहडी चेतर जब इन लोग पदों को साप करके वहाँ पर अनाच बोते हैं डिप्पा पहाड के नीचे के एरिया मैं जब इन लोग ऐसा करते हैं तो उसको बुलते हैं दिप्पा तो अबूज़मारिया समुदा है बहुत ही महतपून इसमुदाह है यह बात के जाए दंडामी माडिया की, तो दंडामी माडिया समुदाए जातरा परव के दवरान एक नृत्य करती है, कोहक लगा के, कोहक मतलब जानते होंगे आप, जो जंगली जानवर है बाइसन, बाइसन के जो सिंग है, उसको कौडियों से सजा के एक मुकूट टाइप का बन चीज याद रखेंगे, तो दूसरा चीज क्या है इस दंडामी माडिया समुदाए के लिए, तो दंडामी माडिया समुदाए की दूसरी विसेश्ताया है, इससे जोड सकते हैं आप कि इसको गोंड को, यह गोंड का सब्ट्राइप्स है, तो यह भी सब्ट्राइप्स होग तो मैंने बोला कि माडिया का समुदाय है नरायनपूर में निवास करती है कहीं आप कुछ भी पढ़ रहोंगे तो आप करेक्शन कर लेगे भई कहां से करेक्शन करेंगे तो फिर आप वेबसाइट सर्च कर सकते हैं गौवर्मेंट का एक और समुदाय है आप जानते हैं गोंड की फेमस समुदाय है मूरिया बोलते हैं मूरिया नरायनपूर कोंडागा बस्तर इसकी मुख्य जो निवास है वो इन जीलों में है मूरिया जन जाती है इसी दंडामी माडिया जिन जिन जीलों में रहते हैं उन्ही जीलों में अधिक जन संख्या के साथ निवास करती है भतरा भतरा जन जाती भतरा है बस्तर में मुख्य रूप से ये बस्तर है बस्तर में निवास करती है धूरुवा परजा उन्ही का नाम है गदबा अब पूरा बस्तर छेतर और इसके सीमावर्ती जीले इसके सीमावर्ती जीले कहने का मतलब क्या इधार है मोहला मानपूर अंबागडचों की ये है बालोद ये है धमतरी तो मोहला मानपूर उसके उपर राजनांगाओ राजनांगाओ मोहला बालोद धमतरी इन जीलों में और इसके अलावा बस्तर के छित्रों में एक समुदाई निवास करती है वो है हलबा 36 गड़ का सरवाधिक संपन्न समुदाय बोलते हैं हलबा समुदाय सरवाधिक साक्षड समुदाय है साक्षड़ता दर 2011 सेंसस के अकॉर्डिंग सबसे अधीक है हलबा समुदाय में अब ये सब क्यों बताय हों तो जानना है आपको भिनकी कुछ न कुछ बोलिया होंगी जो गोंड है उनलोग अधिकतर गोंडी बोलेंगे उनका नाम उस जंजाती के नाम से होगा लेकिन यहाँ पर जो गोंड नहीं है उस पर काम कर रहे हैं अपन गोंड नहीं है कौन इसको खीचने का कारण यही तो उसी पर काम करना ही गोंड नहीं है कौन हलबा गोंड नहीं है यहां भातरा भातरी नहीं नहीं भातरा वो मन बोली बोलते तेरा करते भातरी तो भातरा और हलबा गोंड नहीं है हलबा लोग हलवी बोलते हैं भातरा लोग भातरी बोलते हैं अ ते जाना थो बस की हलबा अधिक संख्या में है यती नीचे तनी हलबा मन हलवी बोलते तो बस्तर की संपर्क बोली बोल देते हैं इसी को बस्तर छेत्र में जो कनवर्सेशन का धिक्तम माध्यम है वो है हलवी अब देख ले आपसन तो समाज आज ए गदभी बोली इच भतरी बोली हिच हलवी एक चीज नहीं दिखे का सद्री सद्री कोन मन बोलते पहाड़ी को रोमन उपर तनी तो अपसन है नहीं है बोलते तो अपसन है का अपसन बी सद्री अगला प्रस्ण बे अंतर्राश्ट्री बोध सम्मिलन का आउजन प्रती वर्ष छे फरवरी को कहां की जाती है अंतर्राश्ट्री बोध सम्मिलन का आउजन होता है हर साल छे फरवरी को होता ही है डोंगडगड में डोंगडगड में अगर मैं 2023 के इस अंतरराश्ट्री बहुत सम्मिलन के सिक्वेंस की बात करूँ तो जो IMP है तीसवा नंबर का यहां पर आयोजन हुआ है अंतरराश्ट्री बहुत सम्मिलन का और डोंगडगड कहां है यह मुद्ध है तो डोंगडगड सबों को जाना थो जहां हर साल 6 फरवरी को होता है अंतरराश्ट्री बहुत सम्मिलन 23 के 30 वा इसके अलावा और कुछ चीजिये हैं जो इससे से जोड़ सकते हैं आप अभी जान रहे होंगे चक्रधर समारो इस पर कोश्चन मिलेगा ही आपको चक्रधर समारो पहला तो यह कहां होता है यह जा होता है और गणेश चतुर्थी 10 दिन चलता है इसी बार भले 21 से 23 सितंबर के बीच हुआ है 2023 में लेकिन हर बार जो है वो होता था यह 10-10 दिन गणेश भगवान जिस दिन विराजमान होते थे और विसरजन का दिन मतलब अनन चतुर्दसी के दिन तक यह आयोजन होता था सं अंगीत का समारो है राजा चक्रधर की स्मृति में इस परंपरा की सुरुवात हुई की गई है 1985 में अब पच्यासी में चले है तो यह पहला होई सोई सगा अब 23 में हो है कहा थो रिसेंट में तो यह कोई ना कोई तो करम होई न तो अभी जो हुआ है वो है 38 अड़तीसवा हुआ है क्या चक्रधर समारो यहां से जोड़ लेंगे करेंड की घटना है यही रायगर में भी हुआ है जानते है अरन्यकांड के थीम पर क्या अरन्यकांड के थीम पर हुआ है रास्ट्री रमायन महत्सो एक से तीन जून के बीच उसको भी आप जोड़ लेंगे करेंड का वो भी मुद्धा कहा हुआ है अरन्य कांड उसका थीम था दो विदेशी देशों ने इसमें पाटिसिपेट किया था कमबोडिया और इंडोनेसिया ऐसे कुछ हुआ देख लेवे पढ़ लेवे तो उत्तर क्या है इसका दोंगरगड सीरपूर नहीं आगा ना भई बहुत धर मुद्रा में बैठे हुआ है उसी केंपस में होता है इसके अलावा और इंफॉर्मेशन जोड़ू मैं डोंगरगड का तो कुछ नहीं सुने होंगे तो यह सुने होंगे प्रसाद खाये वाला नोहरे प्रसाद, पिल्ग्रिमेज, रिजुविनेशन, अगुमेंटेशन, स्प्रिच्वल ड्राइब ऐसे कर फूल फान यह ताकि वहाँ पर परियटन सुईधाओं का विकास किया जा सके उसमें छत्तिस गड़ का यह दोंगरगड है यहीं पिल्ग्रिम एक्टिविटी सेंटर बन रहा है अगला प्रस्ण है अबूज मारिया इस राजी की निम नलिकित में से किस जन जाती क्यों जाती थोड़ देर पहले डिसकस करी चुके हो माडिया के हैं माडिया और माडिया दो है एक नरायन पूर के अबूज माड छेत्र में निवास करते हैं वो कहलाते हैं अबूज माडिया गोंड है कही रहा है पहली लिल न अबूज माडिया जो अबूज माड में रथे एक विशेज पिछडी जन जाती है और दूसरा भी तो कहने के मतलब कोंडा गाओं बस्तर दंते वाड़ा सुक्मा जीलों में मुख्य रुपसिंगी अबादिया है तो अबादिय इनकी मुख्य रुपसिंग जीलों में है यह दंडामी माडिया गौर्ण दिते इसमें होता है ऐसा कुछ बता दियों जात्रा परवके दोरान तो मृतक इसुमृत्य स्थमभ की परंपरा है। जब इनके परिजन ओक होता है धो जनरल आदिवासी समुदाय में सौ को दफनाने की परंपरा है। और जब पहले चौ को दफनाय जाता था तो इस मृत में बड़े-बड़े पत्थर फोड़ जे आ बृतिस्तम की परंपरा तो उत्तर है कोंड ऑप्सन ए सही जवाब है इसका प्रस्न है निम्न लिखित में से किन्हें पद्म भूसन सम्मान प्राप्त नहीं हुआ है पद्म भूसन की बात हो रही तो आपको अगर पता होगा तो पद्म भूसन हमारे 36 गड़ में अब तक तीन लंकरण और दूसरा पद्म लंकरण और पद्म लंकरण तीन होतेगा एक पद्म भूसन और दूसरा पद्म भूसन और तीसरा पद्म स्री अब पद्म स्री तब पर जनला मिले है मुकुर धर पांडे जी से कहानी सुरू हो है 1976 में 36 गड़ के पहले पद्म स्री अब 23 के तो याद रखने सका एक्जाम के पॉइंट अफ्यू से तीन जलन मिले उसा बारले जी है अजय कुमार मंडावी जी है अव दुमार सींख कुमार जी है तेईस में विभूसन एके जलन मिले है खाती लब्ध महिला है कोन तीजन बाई जी तीजन बाई जी मिले है दो हजार उननीस में भारास सरकार के द्वारा इनकी उपलब जी को धियान में रखते हैं इनको पद्मभी भूसन से सम्मानित के आगए पद्मभूसन पाने वाले तीन लोग है पहले पद्मभूसन है वो है हभीब तन्वीर जी 2002 हभीब तन्वीर रंग मंच के प्रसिद्ध कलाकार रहे है दूसरा नाम है तीजन भाई जी का, तीजन भाई एक ऐसी परस्नाल्टी है, जिनको तीनों संमान मिल चुका है, 1987 के वो पदम स्री है, 2003 के वो पदम भूसन है और 2019 के वो पदम विभूसन है, एक मात्र परस्नाल्टी हमारे प्रदेश में, जिनोंने मान बढ़ाया है, गवरा बढ़ाया है, 36 गण महतारी का तीजन बाई जी, तीसरा नाम है, वो है डॉक्टर सत्य देव दूबे जी, रंग मन से जुड़े हुए ये भी परसनाल्टी है, डॉक्टर सत्य देव दूबे, जिनको इनके उपलबधी के लिए 2011 में पद पंडवानी से संबंधी थे, इनको 36 गण में फादराब पंडवानी बूलते हैं, पंडवानी के जनक, जिन्होंने पंडवानी लोक गाथा को प्रसिद्धी दिलवाने में अहम भूमी का निभाई, वो है जाडू राम देवांगन जी, अगला प्रसन है सर, पांडो विकास अभी करान निम्न लिखित में से कहां इस्थित है, यह जानना है, अत्तोल पता हुईते, विशेज पिशडी जन जाती सूनत आथा सते हैं, 1973, यूसी डेवर कमिटी ने रिकमेंड किया, तो इसी अधार पर प्रिमिटीव ट्राइबल ग्रूप का कॉंसेप्ट आया, प्रिम लेकिन ऐसा समुदाय जन जातियों में, जिसमें कुछ मापदंड को लेकर पिछड़ापन है, क्या है मापदंड सर, इसको नाम देने का, तो एक मापदंड है सर, इनका जो आवास है वो एकदम दुरगम छेतर होना चाहिए, टीपिकल ले रिया, पहला पर, दूसरा मापद मापदंड है, इसमें सिक्षा का इस्तर निम्न होना चाहिए, निम्न सिक्षा का इस्तर, तीसरा मापदंड क्या है, तो तीसरा मापदंड है, इसकी जन संख्या या तो इस्थीर हो गई है, या रिनातमक हो रही, बड़े नहीं रही है समय के साथ, और चौथा मापदंड क् क्रिशी की आदिम परंपरा रही हूँ जिसको हम इस्थानांतरित क्रिशी बोलते हैं तब इन ही चार मापदर्ण की अधार पर किसी भी समुदाय को भारत सरकार ट्राइबल में से ही विशेश पिछडी जन जाती का दर्जा दे सकती है ये प्रयास किया गया था 73 में फिर 2006 में जाके इस नाम को बदल दिया गया मापदर्ण वही रहे नाम बदला पर्टिकुलर्री विल्नरेबल ट्राइबल ग्रूप अब इसको ये बोलते हैं पीवीटी जी भारत देश में ऐसे पीवीटी जी की संख्या जो वो 75 है और इसा राज्य जहां सबसे अधिक पीवीटी जी लिस्टेड है हमारे प्रदेश की हम बात करें तो 36 गड़ के 5 समुदाय को पीवीटी जी का स्टेटस है अगर जानते होंगे तो आप अब कोन कोने सर पीवीटी जी में तो देख लिजे सर चेंज हो गया है मेरा की यूटूब में बहुत पुराना वीडियो है उसको नहीं पढ़ेंगे न भाई उस समाई स्थिती था था बराया था जो पांच हमारे यहां पीवीटी जी है जो भारत सरकार के द्वारा विशेश पिछड़ा गोसित है उसमें सामील है सर नीचे एक नाम लेहीं रहे हो अबूज माड़ छेत्र में अबूज माड़िया है क्लॉक वैस चलना है सरो यह है बस्तर छेत्र दक्षिंड और उस बस् जिसमें है कबिरधाम, खैरागाड, राजनांगाउं, मोहला यह सरबालोद यह दुर्ग उपर वेमितर है रायपूर डिविजन धमतरी है रायपूर है यह बलोदा बजार भाटर पार है महा समुदर गरियावन है बिलासपूर डिविजन का मुंगेली गौरेला पेंडर मर यह बिलासपूर यहां से है सक्ति और जानगीर चांपा यह सारंगड विलाईगर यह रायगड़ है और उपर है कोर्वा फिर यह जो है वो है आपका मनेंद्रगर चिर्मिरी भरतपूर यह कोरिया है सूरजपूर है बलरामपूर उपर सरगुजा नीचे और जस्पूर आच विशेष पिछडी जन जाती है एक जन जाती निवास करती है कहां नरायनपूर में अबुज माडिया चतिस गड़ का एक पीवीटी दूसरा यह है आपका जीला का नाम है खैरागड चुई-खदान-गंडई यह है कबिर्धाम पहले राज्यांगाउं होता सथर लेकि पीर मुगेली यह है विलासपूर का कोटा विकास खंड यह है गोरेला पेंडर मरवाही यह है मनेंद्रगड और इधर सोनहत विकास खंड यह पूरा एक ट्राइबल ग्रूप है नाम है सर बैगा बैगा समुदा है 36 गड़ में पांच विशेष पिछड जन जाती है उसमें कहता है लगबग 90 हजार के आसपास बैगा समुदा है उस 90 हजार का 50 परसेंट जो है वो अकेले निवास करता है कबिरधाम में ठीक फिर अगला समुदाई की बात क्या जाए तो एक तो हुआ अबुजमारी है दूसरा हुआ बैगा तीसरा है सर बिरहोर बिरहोर कहां निवा करती तो विलासपूर से शुरू करना है विलासपूर यह है कोरबा रायगर्ण और यह जस्पूर इन जीलों में निवास करती है विरहोर समुदाई 36 गड़ में विशेज पीछडी जन जाती हो में सबसे कम जन संक्या इसी की है सल्गवज 3000 प्लस में है फिर अगला समुदाई है वो है आपका पहाडी कोरबा बुर्णहों तो का से स्टार्ट हो रहे है कोरबा से स्टार्ट करना है यह है आपका कोरबा यह है सरगूजा यह ह बलरामपूर, रामानुजगन्ज इन जीलों में निमास करती है जो समुदाय है समुदाय का नाम है पहाडी कुर्वा पहाडी कुर्वा जन जाती है कि इसे इस पिछडी जन जाती है और उसके बाद फिर स्टार्ट करना है बलोदा बजार भाटा पारा जीला का कजडूल विक यहां का जो है आपका छूरा विकास खंड का हिस्सा कुछ फिर मुख्य रुप से जो आएगा वो है गरियवन्द विकास खंड मैनपूर विकास खंड यहां से नगरी विकास खंड यहां से नरहर पूर विकास खंड यहां से बड़े डोंगर इन जीलों में निवास करती लेक लेकिन इसके अतरिक इसी के समकच राज्य सरकार ने वर्ष रुम में दो और समुधाय को इस केटेगरी में सामिल किया मतलब राज्य सरकार ने अपने तरब से प्रयास किया है ताकि इस समुधाय में विकास की गतिविदियों को आगे बढ़ाया जा सके और उनके पिछड़ापन को दूर किया जा सके, इनके संस्कृतियों के सर्रक्षन के साथ, तो दो समुदा है सर, एक है पंडो, जिसको पंडो भी बोलते हैं, और दूसरा है सर, भुंजिया, पंडो और भुंजिया समुदा है, अब ये निवास कहां करते हैं, ये मुद्दा ह तो ये जो है आपका महा समून, ये गरिया बन और ये धमतरी. महा समून, गरिया बन धमतरी जीलो में निवास करती सर्फ भूंजिया जण जाती। भूंजिया नाम पढ़्णने का इतिहास बताते हैं सर कि इन लोग अपने जब रोग होता था इनको, तो रोगों का इलाज जिन लोग शरीर को आख के भूंज के करते थे आज भी ग्रामिन शेत्र मोता है सर देखिएगा गावाली लोग हसी जाल को गरम करते हैं मस्त तेल टपकाते हैं फिर उसके बाद आखते हैं आज इसी को मेडिकल में पंच कर्म बोला जाता है देखे बस आ पर संस्क्रिती है लाल बंगला सम गोतरी लोग ही इसको प्योग करेंगे बहुत अच्छा ही लाल बंगला अब मेंस पढ़ेंगे तब जानेंगे क्या विसे इसकी तो लाल बंगला इनहीं में प्रचलन है इनहीं में तीर विवाह का भी प्रचलन है सर जैसे किसमें तीर वि हो जाती तो एक्चुल विवा होता है यह मिलेगा आपको भूझिया समुदाय पंडों रहती तो पंडों समुदाय निवास करती है यह आपका े जीला जहांपर पंडों क Germans सर्गुजा बलरामपू सूरजर पूर इन जीलों में पंडों करती और पंडों समुदाएं राज सरकार के द़ोराइ स्थेटस दिया गया विशेस पिछ्ड़ी जन जाती है। इसी पर प्रस्ण है सर। प्रस्ट है पंडों विकास अभी करण नीमनिक्य लिखित में से कहा इस्तित है, अब हर इन जन जातियों को स्टेटस दिया गया है कि पिछड़े पन के कारण मतलब ऐसा विशेश पिछड़े जन जाती जो नाम दिया गया है अब पिछड़ा पन दूर करना है तो कुछ न कुछ एजेंसी चलाना पड़ेगा सर जो योजनाओं को इन से संबंदित जो भी गतिविदी है उसका क्रियानवयन करें तो उसके कर रहा हूं जो पांच विशेश पिछड़ी जन जाती आपको बताई गई है तो 36 गड़ में जन जाती से संबंदित योजनाओं के क्रियानवयन के लिए तो इन समुदाय को लाब देलें के लिए अभी करन इस्थापित है पहले पांच पर बात कर रहा हूं सर पांच जो सम गठन के पस्चात एक नया प्रकोस्ट बन चुका है ठीक अब मैं आप ही को पूछता हूं आप ही बताईएगा भई अबूजमार छेत्र में एक जन जाती निवास करती अबूजमारिया तो उसके संबंधित योजनाओं के क्रियानवयन के लिए वही आसपास ही एजेंसी हो अबुजमार इदर देखे सर यह पूरा बयगा लोग है तो बयगा समुदाय के लिए है कहां बयगा विकास अभीकरन कवर्धा में कवर्धाना कविर्धाम लिखा मिलेगा आपको कवर्धा में फिर आगे चलिए सर आप इससे आगे चलेंगे तो यह है आपका गौरेला पे अबुजमार या यहां दो जगव बयगा कवर्धा और गौरेला पेंडर मरवा ही फिर आप आगे बढ़ेंगे तो यह है जन जाती ग्रीन कलर का बिरहोर बिरहोर और पहाडी कोर्वा को लेना है जस्पूर में एक अभीकरन है सर बिरहोर एवं पहाडी कोर्वा विकास अभ अभीकरन अम्विकापूर में याद रखना होगे पांच एक मिसिंग है तो वो है कमार गरियावन में है तो यह च्छै विकास अभीकरन है किन के लिए इन विसेश पिछड़ी जन जात्यों के लिए पांच है उसके लिए अब इसी के समकच राज्य सरकार के द्वारा थापित किया गया सर यहां सूरजपूर में सूरजपूर में अभीकरन है सर इसका ऑफिस जो है इस एजनसी का ऑफिस जो है वो सूरजपूर में है और दूसरा भूंजिया के लिए कहा होगा तो भूंजिया के लिए गरिया बंद में गरिया बंद में इसके लिए अभीकरन का गठन किया गया है राज्य सरकार के द्वारा 2002-03 उसी समय स्टेटस दिया गया तो उसी समय नभी करनों का गठन है आप देख लीज़े आप कहा उत्तर क्या होना चीए सर आपका उत्तर होना चीए पंडो विकास अभी करन के लिए उत्तर जो है वो है option C अगला प्रस्ना है नाडा पल्ली गूफा किस जीले में स्टित है उसूर छेतर में आप चलेंगे तो बहुं सारी गूफा है जिसमें से एक नाडा पल्ली है आवा पल्ली है उसूर गूफा है सकल नरायन गूफा है ये सब आपको बीजापुरजीला के उसुर विकास खंड के रूप में वहाँ के गाउं में दिख जाएगा शब गुफा है इसके अलावा ऐसी पल्ली टाइप के देख भी यह वाटर फॉल में गुफा नहीं ठोक देना है वाटर फॉल यह वाटर फॉल में लंक पल्ली भीजापुर जीला में तो नाड़ा पल्ली गुफा कहां है तो उत्तर होगा इसका वीजापूर प्रसन है सर, धनकुल निम्नलखित में से किस प्रकार का वाद्ययंतर है, धनकुल के बारें बात क्या जाए, तो धनकुल, अब आदिवासी वाद्ययंतर को हम बाढ़ते है चार भाग में, जो भी आदिवासी संस्क्रिती में विबिन, तीस, तेवहार, मड़ई, वड़ई के दवरान जो वाद्धेंतर बजानें की परंपर चार भाग में समन सकते हैं सर आप इसको एक तत जब तारों के कमपन के진 माध्यम की जाती संगीत मैं तब उसको बोलते हैं तत व्यांतर को ठोक के पेट के बजाय जाता है तो वह सिवाटर अब अभ ये दो टाइक के होगा सर दूनो तनिल पीघ फ्ता दूई मुखी हुई एक तनिल पीघ फ्ता एक पूखे होई जैसे तबला हमर तनिल कहा थे एक मुखी है लेकिन ठोलक लपीळ का होई दूवी मुखी दोनों तनिल पिटा था जैसे ओकर तनि मांदर पर्राग मांदर लडूनों तनि पिट थे मुनदा बाज़ा देखवे इसे बजा थे अभी हमें दसरा समाए जो हरे एक मुखी अब मांदर बज़ेश्त होगे दूई मुखी तो हरे वितत फिर होता है घं ये बना होता है लकड़ी या धातू से जैसे घंगरू घंटी घुरगुला ऐसा बहुत सारे वाध्यंत्र होते हैं घुलगुला उलगुला बुलते हैं फिर एक वाध्यंत्र है वो है आपका सूसीर सूसीर सार जिसमें फूक मारके ध्वनीत पने किया जाता है जैसे बासूरी हम लोग बजाते हैं मोहरी जैसे हमारे कल्चर में होता है मोहरी बजाते हैं सहनाई बोल दीजिए आप आज के मौडरन कल्चर के कॉड़ें तो चाह ट план कि वाध्यंत्र में बाठा जाता है अगला प्रसन है इस राजय का अक्तितिहार किस महने में मना जाता है अक्तितिहार अब यह कोश्चन लेकर से ती उठाओं में बहुता कनी इंफॉर्मेशन है अक्तितिहार माठी पूजन महाभियान के सुर्वात हो ही दिन ले अब अक्ति काहरे ते पूरा समझा दे थो इसे ते हमरे अच्छती से कड कहरा सको फारे नवारे ले नहीं हो बस तब में तोल इक्जाम के पॉइंट आफ इसे जानकारी देवत हो अक्तितिहार मना थे कब तो वैसाक महा ब काकर्थन पूत्री पूत्रग विहाव रचाथन गुड्डे गुड्यों का विवाह रचाया जाता है रस्मो रिवाच के साथ जैसे समाने रुप से विहाव हो थे उसे ने टाइप की हैं पूत्री पूत्रग विहाव हो थे अब यह परंपरा इसे ने काब रिशर तो यह प महाभारत काल महाभारत में सम जानात हो वस्ते हैं महाभारत से सम्बंधित कहानी द्रितराष्ट और गंधारी उकर कहानी से जुड़े हुए अक्ति तिहार हमन मना थान इही दिन देखे हो वाज गाव में ठाकुर देऊं तक पुजा हो थी तब हमन अपन कोठी ले दोना में ले जाके धान चड़ा थन मस्त ठाकुर देऊं तक पूजा उजा होई तब उही धान लहम ला थन घर में घर में प्रवेश कर थन अगर बत्ती हूम नरियर पुदारी उदारी धर के खेच जा थन खेच जा थन तो फिर एक कोंटल खन थन वो जो दोनम धान लेगे हैं ते प प्तितिहार मना हान हा मना अव माटी पूजन महा अभियान के रूप में सरकार है कर सुरुवात करेते जाना था हमारी हाँ सब से अधिक जो आजवी का साधन भी हरे खेती हा और हमारी हाँ 70% से अधिकाबादी खेती के कारियों में लगे हुए अब खेती उन्ना थोई सर तो यहां के लोगन उन्ना थोई सर तो यही सब चीज को ध्यान में रखते हुए ताकि खेतों में रसाइनिक खादों के प्रयोग को बढ़ावा दिया जा सके मिट्टी की उरुवरता समता बढ़ाया जा सके तो यह सब चीज को ध्यान में रखते प्रसन है अगला 36 गड़ की विशेश पिछड़ जन जाती के विकास संबंधी प्रकोस्ट के विशय में सुमेलित नहीं है नहीं है कहा थे अब मैं तो बता हूं के ठन प्रकोस्ट है सर दस्ठों प्रकोस्ट है अब अबूज मारिया एके जीलम रहा थे टेकर विश्डे हुए है अलग अलग जीलम रहा अभिकरन नहीं हो सके तर प्रकोस्ट बना है ता ऐला छोड़ दें अबूज मारिया मारा अब दुर्ग वाला यहां बैगा जो पढ़े हैं इधार पढ़े हैं कमार इधार पहाड़ी को रहा विरहोर दी जाएगा उपर तक तो सबसे पहले में बताओं कि 10 थो प्रकोष्ट है ओ थोड़ा पता हो तो लागा दस नौ नहीं पढ़ना है न भई चेंज कर लेना है अब कहां से हरे तते प्रतिवेदन पढ़ा थो बत्ता जान वे और प्रतिवेदन नहीं पढ़ा थो बत्ता में कत्को समझा लूँगा काहीं मेंस के तयारी कोंशचन प्रतिवेदन पढ़ना है अगर निकालना है था कावर्इम के प्रिल्फ के कहस्टन पे पर मेंस के करे करे सुद्थ सोही निकाले करे साहसे पcause यह यह होकर बेकिन सफलता के कर्रेश्यों कम है दस प्रकोस्ट है, उसमें से ध्यान देना है जो पाँच विसेस पिछडी जन जाती है, पाँच विसेस पिछडी जन जाती कोन सा है, तो पाँच में से जान चुक है, आप बाइगा, अब भूजमाणे चोड़ना पूरा तो पहाडी कोर्वा के लिए बलरामपूर में प्रकोस्ट है फिर आपको मिलेगा कमार तो कमार के लिए तिन तिन तो प्रकोस्ट है नगरी सुने होंगे धमतरी में महासमून सुने होंगे आप महासमून और भानुप्रतापूर सुने होंगे आप कांकेर में तीन प्रकोस्ट पहाडी कुर्वा बलरामपूर बतायों बैगा विकास प्रकोष्ट ये आपको बैगा विकास प्रकोष्ट मनेंद्रगड में ने मिलेगा ये है बैकुन पूर्वा तो आंसर है आपका आपसंडी आपका सही जवाब होगा अगला प्रस्ण है निम्न लिखित में से 36 गड़ की सबसे बड़ी जनजाती कौन सी है इस पर बार-बार प्रस्ण है चाहा पीएसी का पेपर देख लीजे चाहा व्यापाम का पेपर देख लीजे अगर हम जनजाती जनसंख्या की बात करें जनगन्ना दो हजर ग्यारा के आकड़ों के नुसार तो हमारे यहां 78,2,902 ये संख्या का 25,45,198 का परसेंटेज सेर रखता है 30.62 इस पर भी प्रस्ण है ये भी मस्ट है 30.62 प्रतिसात आवादी हमारे हैं जनजाती वर्ग में आता है अगर हम देखें करम कुछ प्रमुकुरूप से जनजातियों की तो 36 गड़ में सबसे बड़ी जनजाती समुदा है ग संख्यारा के अकॉर्डिंग अगर आप इस 42,902,902 में इस्थिती निकाले तो ये आपको मिलेगा 54.95 एप्रॉक्सिमेट मैं बोल रहूं लगबग हमारे 55 परसेंट जो ट्राइबल है वो गोंड में आता है फिर दूसरी बड़ी जन जाती है वो है कमर फिर उसके बाद उर पर उसके कमर लोग रहते हैं उत्तर 36 गण में प्रमुक जन जाती है वो है उराव फिर आता है दक्षिन 36 गण की जन जाती वो है हलबा ये चार प्रमुक अबादी ये जन संख्या के अधार पर सेंसस 11 की बात करों ना सेंसस जन गणना 2011 हुआ है उसाधार पर ये कहानी है अब सबसे बड़ी जन जाती कोन है तो नो डाउट आंसर होगा गोंड अब थोड़ा से इसमें ट्राइबल पर थोड़ा और अगर मैं बात करूं तो जानकारी होगा आपको कि इसमें जो है हिलाओं की संख्या 2020 है अगर आप साक्षर्ता में जानते होंगे तो साक्षर्ता इस समुदाय में 59.09% 69.09% या लगभग 1% बोल सकते हैं साक्षर्ता की स्थिती है फिर इसका वितरान हम पढ़ते हैं चाहे इसकी जन संख्या को ले करो चाहे लिंगा लुपात को ले करो चा आकड़ा हम पढ़ते हैं अब मैं थोड़ा से आपको बता दूँ तो सेंसस के आकड़ा भले 33 जीलो पर जारी हो गया है इसके आकड़ा 33 जीलो पर जारी हुआ है ग्यारा का आकड़ा लेकिन हर पॉइंट को जारी नहीं किया गया है तो मेरा एक अनुभाव के अधार पर आ जारी नहीं हुआ जन जातियों का प्रतिसात इस पर जारी नहीं हुआ है तो जो भी हमसे जुड़े थे हमसे पढ़े हैं 36 गड़ समान्य अध्यान वो इकदम हडबडाये नहीं आप 27 जीलो पर ही आकड़ा को पढ़ लिए चाहे मेंस के पॉइंट आफ यू से हो चाहे क्या जाये तो इनकी उत्पत्ती का पता चलता है हल और मूसल से और इसी में ही चीवड़ा बनाने का पोहा जिसको आप बोलते हैं सर इसी हल से इन लोग खेती करते थे और मूसल मतलब उससे कूटते थे और इन लोग बनाते थे चीवड़ा पोहा इनका परंपरा गत्वेश यही समुदाय जो है वो मुख्य रूप से क्रिसी करती है सर और इसमें मुख्य रूप से अधिकतर जो लोग है वो है कबीर पंथी और कबीर पंथ समझते हैं सर आप मास मदीरा का सेवन जो मनाही है अडंबर की मनाही है ऐसे समुदाय जो है वो कबीर पंथ को फॉलो करते हैं और अधिकतर हमारे यहां जो भी ट्राइबल ग्रूप से हैं उनके चाहे भगोलिक विसेस्ता के कारणों या किसी अन्य कारणों से हो ये सिकार की गतिविदीम रहा है खार्दे संग्रहाक समुदाय है तो इसमें मदीरा का सेवन आम बात है सर और इसमें मास मदीरा मास के साथ सिकार करके मास वास खाने की परंपरा रही है लेकिन ये भी आदिवासी होने के साथ साथ इन सब चीजों में अन्य चीजों से जूनने कारण कभीरपन से जूनने कारण क्रिसी गतिविदी करने के कारण सक्षम रुप से है चतिस गड़ में सक्षम समुदाय बोलते हैं आर् 70% अधिक इसकी अबादी साक्षर है 36 गर्ण में कौन सी जन जाती अधिक विशिस्टता असुरक्षित जन जाती समुही ये PBTG की बात कर रहा है अब आप आंसर तो समझी गए होंगे क्या होगा अबुज माडिया ये एक विशेश विश्डी जन जाती है प्रस्ण भहिए इसका उत्तर आप हमको कमेंट बाक्स पर दे सकते हैं क्योंकि बता दियो हूँ मैं सरवाधिक साक्षर जन जाती देखिए अब कोई भी कहीं बुक पढ़ रहा हूँ कि अब मैं बात कर रहा हूँ बदलाव कुछ नहीं हुआ बस उसकी कॉपी रिप्रिंट कर दी गए थी 2015 में अब 13 और 15 में रिप्रिंट हुआ तो मूल एडिसान है 13 सर तो इसमें लिखा हुआ है मैं नहीं लिखा हुआ है नहीं बूल रहा हूँ 2013 में अब आकड़ा संकलित किया गया होगा तब इसको पब्लिश किया गया होगा अब 13 में तो हमारे पास जनगनना के फाइनाल आकड़े आए नहीं थे क्योंकि अप्रेल 2013 में आकड़ा आया है और उससे पहले आकड़ा कलेक्शन हुआ रहा होगा तो इसमें लिखा होगा वो 2001 के सेंसस के आकड़ों को लेकर जैसा भी तो ऐसा था 2001 के सेंसस के अकॉर्डिंग उराव सबसे दिख साखछरता दर इसका सरवाधिक था लेकिन आज इनका साक्षरता दर 67% है मैं बोला हूँ 70% के साथ हलबा है अब टीके वैसनाओ की बुक पढ़ेंगे आप तो आपको मिल जाएगा सेंसस 11 के अकॉर्डिंग पूरा दिया वो भी ग्रंथ एकेडमी पब्लिस की है तो सर अब पढ़ना है आपको क्या क्योंकि अब आउटडेटेड है अब पढ़ना है टीके वैसनाओ जी की जो 11 सेंसस पराकड़े हैं तो पढ़ना अब यही है आपको 36 गड़ की सरवाधिक साक्षर जनजाती कोन है तो हलबा ही उत्तर होगा हलबा बात परधान है फिर उराओं है तो सबसे अधिक साक्षर है हलबा अगला प्रसन है 36 गड़ में विसिस्टता असुरक्षित जनजाती समू की संख्या मैं पहले ही बताए हूँ 36 गड़ के 5 समुदाय को इसमें सामिल किया गया है इसके समकक्षराज्य सरकार ने दो और नाम दिया है लेकिन वो नहीं धियान देना है आपको यह 5 धियान देना है 5 है स तो अपसन सी इसका सही जवाब है अगला प्रसन है चौसेला एक प्रकार का खाली स्थान है क्या है सर चौसेला अगर आप जानते होंगे तो चौसेला खाए होंगे कभी चौसेला के हिकमत दब सर यहरे का सोहारी पूरी कथन जेर चौसेला ही हरे सर पूरी अब हमारी है दूर सोहारी बन थे एक सोहारी बन थे गहूं आटक गेहूं आटक सोहारी बन थे अवेक सोहारी बन थे चामाल आटक जो चामाल आटक सोहारी बन थे तीहिल कथंसर चौसेला एकर से बन थे वो चौसेला लेकिन इला भाई वो जो पूरी चपकेक में चपक मत देवे पूरा पूरी चपकेक पूरी हरे है तो का हरे सब अभुसाने पकवाने ये तो जानडरे सब का हरे पकवाने 36 गड़ के चोंसेला ये है 36 गड़ के कुछ महत्पूर्ण प्रस्म मुनाकात होगी आपसे अगले वीडियो में तब तक के लिए जै जोहार जै छतिस गड़ झाल